दिल्ली से सटे Faridabad में देर रात सेक्टर 70 स्थित रॉयल्स हेरिटेज की बहुमंजिला इमारत में आग लग गई। बारहवीं मंजिल पर लगी आग ने अपने ऊपर के कई फ्लैट को चपेट में ले लिया। बता दें कि आग लगभग चार घंटे तक लगी रही, लेकिन आग बुझाने के लिए पहुँची फायर ब्रिगेड की टीम बहुमंजिला इमारत पर लगी आग को बुझाने में नाकाम रही। गनीमत ये रही कि इस आग में किसी की जान नहीं गई, लेकिन जिस भी फ्लोर में आग पहुँची वहाँ इस आग से काफ़ी नुकसान हुआ है। फिलहाल पीड़ित लोग इस हादसे के पीछे शॉर्ट सर्किट होना कारण मान रहे हैं और बिल्डर की लापरवाही बता रहे हैं, जिसकी शिकायत उन्होंने संबंधित थाने में की है। बिल्डिंग में लगी आग इतनी भीषण थी कि बारहवीं मंजिल पर लगी आग ने धीरे धीरे अपने ऊपर कई फ्लोरों को चपेट में ले लिया। इस आग में फंसे लोगों ने बताया कि उन्हें उनके पड़ोसियों ने फोन कर आग लगने की जानकारी दी, लेकिन आग लगने के बाद चेतावनी देने वाला अलार्म ही नहीं बजा। वहीं दूसरी पीड़ित महिला ने बताया कि आग उनकी बालकनी में लगी थी, उनका बेटा वहां सोया हुआ था। आग लगने के चलते जब शीशा टूटा तब उनके बेटे की आंख खुल गई। उनके बेटे ने आनन फानन में सबको जगाया और वो अपनी जान बचाकर भागे। यदि उनके बेटे की आंख ना खुलती तो उन सबकी जान जा सकती थी। वहीं इस बिल्डिंग में रहने वाले लोग और पीड़ित परिवार इस आगजनी के पीछे शॉर्ट सर्किट कारण बता रहे हैं। पीड़ित लोग इस घटना के पीछे बिल्डर की लापरवाही भी बता रहे हैं। पीड़ित लोगों ने बताया कि फ्लैट लेते समय बिल्डर ने Fire सेफ्टी के नाम पर बकायदा डेढ़ डेढ़ लाख रुपए लिए थे, लेकिन इन बिल्डिंगों में बिल्डर की तरफ से आग लगने पर उस पर काबू पाने के लिए लगाए गए Fire उपकरण काम ही नहीं कर रहे, जिसके चलते ये हादसा हुआ। पीड़ितों के मुताबिक आग लगने के बाद पुलिस और फायर ब्रिगेड मौके पर पहुँच गए थे, लेकिन फायर ब्रिगेड के पास ऐसा कोई इंतजाम नहीं था कि बहुमंजिला इमारत पर लगी आग को बुझाया कैसे जा सके। उनके मुताबिक फायर ब्रिगेड और बिल्डिंग में रहने वाले आसपास के लोगों ने आग पर काबू पाने के लिए प्रयास बहुत किए थे, लेकिन आग पर काबू नहीं पाया जा सका। आग लगभग चार घंटे तक जलती रही, सब कुछ जलकर स्वाहा हो गया। गौरतलब है कि ग्रेटर Faridabad में लगातार बहुमंजिला इमारत का निर्माण कार्य आज भी तेजी से चल रहा है। बहुत से लोग पोजीशन लेकर बहुमंजिला इमारत में रह भी रहे हैं। बता दें कि किसी भी बिल्डिंग के निर्माण के लिए Fire की एनओसी भी लेनी अनिवार्य होती है, लेकिन अब सवाल ये है कि जब Faridabad में फायर ब्रिगेड विभाग के पास ऐसी हाई राइज बिल्डिंग में आग लगने पर उसे बुझाने के लिए कोई इंतजाम नहीं है, तो ऐसी बिल्डिंग को Fire की एनओसी कैसे प्रदान की जाती है? यदि बिल्डरों ने बिना Fire एनओसी के ऐसी बिल्डिंग का निर्माण करवाया है तो उनके खिलाफ उचित कार्यवाही होनी चाहिए, क्योंकि Fire सिस्टम ना होने के चलते कभी भी Faridabad में सैकड़ों लोगों की जान जा सकती है। यदि इन बहुमंजिला इमारतों को Fire की एनओसी दी गई है तो किस आधार पर दी गई है, उसकी भी जांच होनी चाहिए।